बिहार के पटना रेलवे स्टेशन से झारखंड के टाटानगर के लिए महज छः घंटे में सफ़र करने के लिए नई हाई स्पीड ट्रेन का संचालन शुरू हो चुका है। और इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे इस ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले हमारे इस चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल पीएम के द्वारा झारखंड के जमशेदपुर से छह नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाया गया। वहीं इसके अलावा पीएम ने बिहार के पटना रेलवे स्टेशन के लिए झारखंड के टाटानगर से नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत भी की है। टाटानगर पटना वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के शुरू होने से बिहार और झारखंड के बीच यात्रा करने वाले पैसेंजरों को काफ़ी राहत मिलेगा, क्योंकि इस रूट पर एक नई हाई स्पीड ट्रेन का संचालन शुरू हो जाने से महज छः से सात घंटे में यह यात्रा कंप्लीट हो पाएगा। टाटानगर से पटना के बीच चलने वाली यह ट्रेन सप्ताह में छः दिन चलेगी और रेल मंत्रालय ने इस ट्रेन का रूट भी तय कर दिया है। यह ट्रेन वाया गया कोडरमा के रास्ते चलेगी। इस मार्ग से टाटानगर और पटना के बीच करीब सात घंटे में सफर हो जाएगा। झारखंड के टाटानगर वो बिहार के पटना के बीच गोमो, कोडरमा, गया, जहानाबाद के रास्ते यह ट्रेन चल रही है। ऐसे में बताया गया कि टाटानगर पटना वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन में कुल आठ कोच रहेंगे और 130 से लेकर 160 की रफ्तार से यह ट्रेन दौड़ेगी। यह ट्रेन टाटानगर से खुलने के बाद पुरुलिया, अनारा, भोजूडी, महुदा, गोमो, कोडरमा, गया, जहानाबाद के रास्ते पटना पहुंचेगी। इसी तरह से टाटानगर से पटना के बीच यह ट्रेन करीब सात घंटे में सफर तय कर देगी और यह ट्रेन सप्ताह में छः दिन चलेगी। इसके साथ ही यह ट्रेन सुबह पाँच बजकर तीस मिनट पर टाटानगर से खुलेगी और सुबह सात बजकर तेरह मिनट पर मुड़ी रेलवे स्टेशन आएगी। इसके बाद यह ट्रेन सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर बोकारो स्टील सिटी रुकते हुए गोमो रेलवे स्टेशन आठ बजकर तिरपन मिनट पर और दस बजकर पचपन मिनट पर गया पहुंचेगी। इसके साथ ही टाटानगर पटना वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर पटना रेलवे स्टेशन पहुंच जाएगी। वहीं यह ट्रेन दूसरे दिशा में भी चलेगी और ख़ास बात यह है कि इस रूट पर इस तरह की हाई स्पीड ट्रेन का संचालन शुरू हो जाने से बिहार से झारखंड के बीच और भी बेहतर कनेक्टिविटी बन चुका है। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। आने वाले नए ट्रेनों का लेटेस्ट अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें।